चनपद रूदर प्रयाग मुख्याले से भारती स्वेना सॉल आफ स्टील के सहयुक से 26 सदस्विया वाटर रॉफ्टिंग अभियान दल को 6 ग्रे नेडियर के कमांडिंग ऑफिसर कर्नल हितेश वासिस्ट ने जंडी दिखा कर रबाना किया है आपको बताने की रूदर प्रयाग आर्मी केंट में आयूजित कारिकरम में इस अभियान के उदेश को लेकर सेना के अधिकारी द्वारा विस्तार से जानकरी दी गई है वहीं इसके बाद अलक नंदा नदी के तर्ट पर जबारी बाइपास में 6 ग्रिनेडियर के सीओ करनल हि अधिकारी करनल यूस रावत ने कहा कि उत्तरा खट में रिवर्स पलायन के साथ ही यहां के सहसिक परेचन को बढ़ा बढ़ाने के लिए यह आयूजिन किया गया है वहीं एडवेंटर एंड वाटर स्पोर्ट के सीओ राकेश सजबाल ने कहा कि दल रूदर प्याग से इस समय मैं हूँ सोल ओफ स्टील चैलेंज में जो कि क्लॉदारा किया गया है क्लॉद यानि कि कॉंकर लैंग एर वाटर जो की मिनिश्ट्री ओफ डिफेंस के उदारा मेजर विवेक्सर और जो पैरा वेटरंज है उन्होंने शुरू करा इनका मुख्य काम है यूआ और उन लैंड एर एन वाटर तो लैंड वाला इवेंट जून में खतम हो गया अभी वाटर वाला इवेंट चल रहा है यह जो आज शुरू हुआ है इसमें तक रिवन 23 बच्चे हैं जो परतिभाग कर रहे हैं आज इनका फर्स फेज में लोगों यहां से रूदर प्राक से शिद् में कोडियाला के बाद फिर अगले चौते दिन इनका यह समापन होगा रिशिकेस में यहां अंकल हम दोग आरक है असाम से हम बहुत दूर से यहां राफ्टिंग के लारक है हमें इंविटेशन मिला था क्लो की साइट से और बड़ी हाइकर्स की साइट से यहां पर आफ्ट यहां पर जो है रिवर राफ्टिंग का जो है हम लोग ने एक एक एक्षपडिशन यहां पर लाउंच किया है जिसमें की बैक अप सपोर्ट जो है वो इंडियन आर्मी का है हमारे साथ जो है अंकलो टीम की पूरी की पूरी इस्ट्रक्टर टीम है यहां पर जिसमें की जगातार जो है यहां पर कोशिस है कलो के द्वारा की जो है यहां पर उत्राखंड के अंदर टूरिजम को जो है बढ़ावा देने के लिए